अब हम सेकंड केस देखेंगे। इस वाले केस में क्या है, a member subjected to like direct stress in two mutually perpendicular direction. देखिए यहाँ पे एक मेंबर है जिसके ऊपर दो Direct Stress लग रहे हैं और दोनों केसे हैं टेंसाइल। इस वाले केस में देखिए ये दोनों आपके प्रिंसिपल प्लेन होंगे, ये भी आपका प्रिंसिपल प्लेन है और ये वाला भी आपका प्रिंसिपल प्लेन है। प्रिंसिपल प्लेन वो प्लेन होता है जिस प्लेन के ऊपर Shear Stress की वैल्यू कितना लगती है, जीरो। तो यहाँ पे कोई भी Shear Stress नहीं लग रही है, इसलिए इसको आप प्रिंसिपल प्लेन बोलेंगे। हम क्या मान के चल रहे हैं कि sigma x is greater than sigma y है, ठीक। तो देखिए इस मेंबर के अंदर मैंने एक प्लेन लिया है, इस मेंबर के अंदर मैंने एक प्लेन लिया है। इस प्लेन का यहां से जो एंगल है दैट इज थीटा। इस प्लेन को मैंने नाम दिया है इट इज प्लेन एसी। इस प्लेन का नाम है इट इज प्लेन एसी। अब ये प्लेन बहुत इंपॉर्टेंट है। इस प्लेन का देखिए हम एंगल समझेंगे पहले। This plane is making an angle of theta degree with. ये थीटा डिग्री एंगल किसके साथ बना रहा है ये हम समझते हैं। ये थीटा डिग्री एंगल किसके साथ बना रहा है, मेजर प्रिंसिपल प्लेन के साथ ये थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है। देखिए सिग्मा एक्स की वैल्यू ज्यादा है सिग्मा वाई से, ये दोनों आपके क्या हैं, Direct Stress हैं, और ये दोनों आपके क्या हैं, प्रिंसिपल प्लेन हैं। और ये क्या होगा, ये प्रिंसिपल प्लेन है, ये भी प्रिंसिपल है। चूंकि सिग्मा एक्स ज्यादा है सिग्मा वाई से, इसलिए इसको आप क्या बोलोगे, मेजर प्रिंसिपल प्लेन बोलोगे। ये आपका क्या हो जाएगा, माइनर प्रिंसिपल प्लेन हो जाएगा। तो अगर ये मेजर प्रिंसिपल प्लेन है तो इसके पैरेलल ये जो प्लेन होगा ये भी मेजर प्रिंसिपल प्लेन होगा। तो ये जो प्लेन है जिसके ऊपर आपको नॉर्मल Stress निकालना है और Shear Stress निकालना है, ये प्लेन मेजर प्रिंसिपल प्लेन से थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है, पहला चीज। सेकंड, ये जो प्लेन है ये माइनर प्रिंसिपल Stress से भी थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है। जिस प्लेन के ऊपर आपको क्या निकालना है, नॉर्मल Stress निकालना है, सिग्मा एन निकालना है, टेंजेंशियल Stress निकालना है, सिग्मा टी निकालना है, ये प्लेन मेजर प्रिंसिपल प्लेन से भी थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है और ये माइनर प्रिंसिपल Stress है, माइनर प्रिंसिपल Stress से भी ये क्या बना रहा है, थीटा डिग्री एंगल बना रहा है। तो ये मैंने थीटा, ये वाला एंगल थीटा लिया है। तो सिग्मा एन आप जानते हैं नॉर्मल Stress, सिग्मा टी आप जानते हैं टेंजेंशियल Stress होता है। तो देखिए इसका मैं फ्री बॉडी डायग्राम अलग से बना लेता हूं।
इसको मैं अलग से आपको दिखाता हूं। ये आप, ये आपका किसमें है, इक्विलिब्रियम में है। इसके ऊपर यहाँ पे एक टेंजेंशियल Stress लग रही है सिग्मा एक्स, यहाँ पे भी एक टेंजेंशियल Stress लग रही है दैट इज सिग्मा वाई। यहाँ पे जो एसी प्लेन आपको नजर आ रहा है, इसका जो एरिया है उसको मैंने क्या बोला है, डीए बोला है। अगर एसी का एरिया डीए होगा तो एबी का एरिया कितना होगा, डीए कॉस थीटा होगा, और बीसी का एरिया कितना होगा, डीए साइन थीटा होगा, जैसा हमने पहले केस में निकाला था। अब देखिए यहाँ पे Stress कितना लग रहा है, सिग्मा एक्स, तो यहाँ पे फोर्स कितना लगेगा, फोर्स क्या होगा, Stress इनटू एरिया होगा। एरिया किसका लोगे, डीए प्लेन का। डीए प्लेन का एरिया कितना है, that is dA cos theta है। तो यहाँ पे फोर्स कितना लगेगा, sigma x dA into cos theta, यहाँ पे क्या लगेगा, फोर्स लगेगा। यहाँ पे Stress कितना लग रहा है, सिग्मा वाई, तो यहाँ पे फोर्स कितना लगेगा, sigma y into area of plane BC. Area of plane BC कितना है, डीए साइन थीटा। तो यहाँ पे फोर्स जो लगेगा that is stress into area, that is sigma y into dA sine theta, यहाँ पे इतना फोर्स लगेगा। अब यहाँ पे फोर्स कितना लगेगा, Stress अगर सिग्मा एन है तो फोर्स कितना लगेगा, सिग्मा एन इंटू डीए लगेगा, क्योंकि इसका एरिया कितना था, एसी का डीए था। और यहाँ पे फोर्स कितना लगेगा, that is sigma T into dA. ठीक, अब हम क्या करेंगे, हम इनको रिजॉल्व कर देंगे, मेथड ऑफ रेजोल्यूशन आप पढ़िएगा मैकेनिक्स में। तो यहाँ पे देखिए मैं एक रेफरेंस लाइन लूंगा, ये जो रेफरेंस लाइन मैंने लिया है वो एसी प्लेन के परपेंडिकुलर है या सिग्मा एन के पैरेलल है या सिग्मा टी के वो कैसा है, परपेंडिकुलर है। तो ये जो आपका एंगल आएगा ये आपका कितना आएगा, थीटा डिग्री आएगा। इसी तरीके से यहाँ पे भी मैं एक प्लेन ले लूंगा, इसका ये जो एंगल आएगा ये आपका आएगा 90 माइनस थीटा, क्योंकि ये थीटा आता, यहाँ पे ये थीटा क्यों आता है, ये थीटा, ये दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल आपको नजर आ रहे हैं, ये थीटा आता तो ये कितना आता, 90 माइनस थीटा। अब देखिए सिग्मा एक्स के आप दो कंपोनेंट बना लेंगे, तो sorry sigma x dA cos theta के आप दो कंपोनेंट बना लेंगे, एक कंपोनेंट इस साइड लगेगा, ये कितना रहेगा, sigma x dA cos theta into cos theta, और एक दूसरा इसके परपेंडिकुलर लगेगा, ये कितना लगेगा, sigma x dA cos theta into sine theta, ये दूसरा आपने बना दिया। अब सिग्मा एक्स आपका यहां से हट जाएगा। इसी तरह sigma y dA sine theta के आप दो कंपोनेंट बनाएंगे, इसको कितना लिखेंगे, sigma y dA sine theta into cos 90 minus theta.
Sigma Y D A sine theta, ये फोर्स हो गया, और इधर जो कंपोनेंट बनेगा वो कॉस 90 माइनस थीटा बनेगा, इसका दूसरा इधर बनेगा, ये कितना बनेगा, sigma Y D A sine theta into sine 90 minus theta, ये दूसरा कंपोनेंट आपने बना दिया। तो देखिए इन दोनों को मैं हटा देता हूं, आपका फोर्स सिस्टम अब आपको इस तरीके का नजर आएगा। अब आप इसका एल्जेब्रिक सम कर सकते हैं। देखिए इधर फोर्स कितना लग रहा है, सिग्मा एन डी ए, इसका एल्जेब्रिक सम आप किसके साथ कर सकते हैं, एक इसके साथ कर सकते हैं, ये साइड लग रहा है, और दूसरा आप इसके साथ कर सकते हैं। इन दोनों का एल्जेब्रिक सम इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फिर आप क्या करेंगे, इनका एल्जेब्रिक सम करेंगे सिग्मा टी डी ए का। देखिए किसके साथ करेंगे, यहाँ पे इसको लेंगे, इसको लेंगे और इसको लेंगे, इन तीनों का क्या करेंगे आप, एल्जेब्रिक सम करेंगे। तो पहले देखिए ये पिंक वाले फोर्सेस का मैं एल्जेब्रिक सम करता हूं, तो मैं क्या लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं sigma N D A minus sigma X D A cos theta into cos theta minus sigma Y D A cos theta into cos 90 minus theta. ठीक, तो कॉस 90 माइनस थीटा आपका कितना होता है, साइन थीटा होता है, तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, और देखिए cos theta into cos theta क्या हो गया, cos square theta. Cos 90 minus theta को आपने साइन थीटा लिख दिया, और यहाँ पे भी साइन थीटा था, तो sine theta into sine theta sine square theta. इन दोनों को आप इक्वल टू के इस साइड ले जाएंगे तो ये डीए से ये दोनों डी आपका क्या हो जाएगा, कट जाएगा। अब यहाँ पे हम जानते हैं कॉस स्क्वायर थीटा आपका क्या होता है, one plus cos two theta divided by two होता है। साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है, one minus cos two theta divided by two आपका होता है। तो यहाँ पे मैं कुछ कॉमन ले लूंगा, मैंने sigma X plus sigma Y by two ले लिया, plus sigma X minus sigma Y by two cos two theta मैंने लिख दिया। अब देखिए यहाँ पे ध्यान देना है, मैंने सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई दोनों को मैंने टेंसाइल लिया है, तो आपका ये वाला फॉर्मूला बना। अगर इन दोनों में से जो भी कंप्रेसिव रहेगा उसके सामने माइनस लिख देंगे। मान लीजिए सिग्मा वाई आपका कैसा है, कंप्रेसिव, तो कंप्रेसिव रहेगा तो sigma X minus sigma Y कर देंगे, और यहाँ पे sigma X plus sigma Y आप लोग कर देंगे। तो ये अपने को ध्यान में रखना है। अब सेकंड हम इसके क्या करेंगे, दूसरे कंपोनेंट का भी एल्जेब्रिक सम हमको करना है, मतलब सिग्मा टी डी ए है यहाँ पे, ठीक, इसका एल्जेब्रिक सम करेंगे, इसके साथ करेंगे और इसके साथ करेंगे। इनको मान लीजिए मैंने हॉरिजॉन्टल कंसिडर किया है, तो देखिए मैं इसको लिख सकता हूं सिग्मा वी इक्वल टू मैंने जीरो करा, मैंने लिखा sigma T D A plus sigma Y D A sine theta into sine 90 minus theta ठीक, और सिग्मा एक्स डी ए इसको मैंने माइनस लिखा और इसको मैंने प्लस लिखा। तो इन तीनों का देखिए एल्जेब्रिक सम यहाँ हो गया। साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, तो इसको आप लिख सकते हैं कॉस थीटा, देखिए यहाँ पे लिख दिया। यहाँ पे मैं sigma x minus sigma y को बाहर ले सकता हूं, ये मैंने बाहर ले लिया, कॉस थीटा साइन थीटा हो जाएगा। टू का ऊपर मल्टीप्लाई करिए, टू का नीचे मल्टीप्लाई करिए, तो ये साइन टू थीटा आपका बन जाएगा। तो इसको मैं लिख सकता हूँ sigma T sigma x minus sigma y by two sine two theta. तो ये आपने क्या करा, सिग्मा एन और सिग्मा टी की वैल्यू निकाल ली। तो यहाँ पे आपने नॉर्मल Stress और टेंजेंशियल Stress निकाल लिया। यहाँ पे हम लिख देते हैं, देखिए ये आपकी नॉर्मल Stress की वैल्यू आई है, ये नॉर्मल Stress की वैल्यू आई है। और नॉर्मल Stress आपका मैक्सिमम कब आएगा और वो कितना आएगा, देखिए नॉर्मल Stress आपका मैक्सिमम कब आएगा, जब ये थीटा की वैल्यू कितनी हो जाए, जीरो हो जाए, तो नॉर्मल Stress आपका कितना हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। मैक्सिमम कितना आना चाहिए, सिग्मा एक्स के जितना आना चाहिए। तो देखिए when theta is equal to zero, theta की वैल्यू यहाँ पे जीरो पुट कर दीजिएगा तो कॉस जीरो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। जब आप इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो maximum value of normal stress sigma x के जितना आ जाएगा। अब minimum value of normal stress आपको निकालना है। Minimum value of normal stress किसके जितना आएगा, सिग्मा वाई के जितना आएगा, सिग्मा वाई के जितना आएगा। ये कब आएगा, जब थीटा की वैल्यू कितनी हो जाए, 90 डिग्री। जब थीटा 90 पुट करेंगे तो यहाँ पे टू इंटू नाइन्टी करेंगे तो वन एट्टी हो जाएगा, तो कॉस वन एट्टी करेंगे तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो maximum minimum value of normal stress कितना आएगा, सिग्मा वाई के जितना आएगा। तो आपको यहाँ पे नजर आ रहा है जब थीटा आपका जीरो हो जाएगा maximum value of normal stress कितना आएगा, सिग्मा एक्स। और जब थीटा आपका 90 डिग्री हो जाएगा तो minimum value of normal stress कितना आएगा, सिग्मा वाई के जितना आएगा। अब देखिए यहाँ पे टेंजेंशियल Stress भी मैं लिख देता हूँ। Maximum value of tangential stress shear stress कब आएगा, जब थीटा की वैल्यू 45 डिग्री हो जाए, क्योंकि टू इंटू फोर्टी फाइव करेंगे तो 90 हो जाएगा। साइन 90, साइन 90 कितना होता है, वन होता है। मैक्सिमम वैल्यू ऑफ साइन कितना होता है, वन होता है। और जब ये वन हो जाएगा तो maximum value of tangential stress कितना आएगा, sigma x minus sigma y by two आपका आ जाएगा। तो maximum shear stress when theta equal to 45 degree कितना आएगा, sigma x minus sigma y by two. हमें ध्यान देना है कि देखिए ये दोनों मैंने पॉजिटिव, ये दोनों मैंने टेंसाइल लिए हैं। अगर सिग्मा वाई आपका कॉम्प्रेसिव रहता तो यहाँ पे maximum value of shear stress कितना हो जाता है, sigma x plus sigma y हो जाता है, बाय टू हो जाता है। यहाँ पे प्लस आ जाता है, मतलब आपको साइन चेंज कर देना है अगर इन दोनों में से कोई भी आपका कंप्रेसिव रहेगा। अब देखिए जो आपने एनालिटिकल मेथड से निकाला है उसी को आप ग्राफिकल मेथड से निकालेंगे। अगर ग्राफिकल मेथड से ये सारी चीज आपको कैलकुलेट करना है तो आपको क्या बनाना पड़ेगा, मोहर सर्कल आपको बनाना पड़ेगा। तो देखिए अब हम मोहर सर्कल बनाते हैं। तो ध्यान दीजिए सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई हमने क्या लिया है, दोनों टेंसाइल लिया है। तो पहले हम क्या करेंगे, सिग्मा एक्स बनाएंगे। सिग्मा एक्स बनाने के लिए पहले आपने यहाँ पे एक पॉइंट लिया, इस पॉइंट को आपने नाम दिया इट इज पॉइंट ए। तो पहले सिग्मा एक्स बना रहा हूं। ये जो आप लेंथ लेंगे वो आप सिग्मा एक्स के जितना लेंगे। Sigma x is greater than sigma y है, तो ए बी की लंबाई आपकी सिग्मा एक्स के जितना यहाँ पे आ जाएगी, it is sigma x. Sigma y भी आपका टेंसाइल है तो इसको भी इसी डायरेक्शन में बनाना है, इसी डायरेक्शन में। अगर ये कंप्रेसिव रहता तो इसको अपन अपोजिट डायरेक्शन में बनाते हैं। तो देखिए ये भी टेंसाइल है, इसको भी मैंने इसी डायरेक्शन में बनाया है। इस पॉइंट को हमने नाम दिया इट इज सी। तो ये जो आपकी दूरी आएगी ये सिग्मा वाई के जितना आएगा, ठीक। दोनों चूंकि टेंसाइल है इसलिए दोनों को एक ही डायरेक्शन में बनाना है। अगर कोई कंप्रेसिव रहेगा तो उसको दूसरे डायरेक्शन में हम बनाएंगे। अब देखिए बीसी का हम क्या करेंगे, सेंटर ले लेंगे, इसको हमने नाम दिया that is O, it is O. अगर ये कोई दूरी अब, अब देखिए इसको सेंटर लेते हुए हम क्या करेंगे, एक सर्कल को ड्रॉ कर लेंगे। वो आपका सेंटर है, इसको सेंटर लेके हमने क्या करा, एक सर्कल को ड्रॉ कर लिया। इस सर्कल को हम बोलते हैं Mohr circle. This circle is known as Mohr circle. इसकी मदद से हम क्या करेंगे, नॉर्मल और टेंजेंशियल stress, रिजल्टेंट stress, ये सब निकालेंगे। अगर देखिए हमें ये वाला डिस्टेंस निकालना है यहां से यहां तक, ये कितना आएगा हमें निकालना है। तो देखिए ये पूरा कितना है, सिग्मा एक्स है, सिग्मा एक्स में से इतना माइनस कर दीजिए, सिग्मा वाई को माइनस कर दीजिए, तो मोहर सर्कल के डायमीटर के जितना आ जाएगा। लेकिन हमें तो इतना निकालना है, मोहर सर्कल के रेडियस के जितना निकालना है। तो ये कितना हो जाएगा, sigma x minus sigma y divided by two आपका हो जाएगा। तो ये जो दूरी है इसको आपने लिख दिया sigma x minus sigma y by two. देखिए अगर यहाँ पे आप एंगल थीटा ले रहे हैं तो यहाँ पे आपको एंगल कितना लेना है, टू थीटा लेना है। ये जो आपका एंगल कितना आएगा, टू थीटा आपका आएगा। तो देखिए ये आपका रेडियस ऑफ मोहर सर्कल है, तो ये भी आपका रेडियस ऑफ मोहर सर्कल होगा। तो ये दूरी आपकी कितनी आएगी, that is sigma x minus sigma y by two आएगी। अब देखिए अगर टेंजेंशियल stress आपको निकालना तो यहाँ से एक लाइन नीचे गिराइए, इसको मैंने बोला डीई। तो ये जो लाल वाली आपको लाइन डी नजर आ रही है ये टेंजेंशियल stress है, दैट इज सिग्मा टी।
अगर नॉर्मल Stress निकालना तो ए से ई को जोड़ने वाली एक लाइन खींचिए, ये आपका क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, नॉर्मल Stress रिप्रेजेंट कर रहा है। ये अगर आपको निकालना है तो पहले आप क्या करिए, इस पीले वाले ट्रेंगल को ध्यान से देखिए। इस पीले वाले ट्रेंगल पे पहले मैंने साइन टू थीटा लगाया। Sine theta, sine two theta क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर कितना, सिग्मा टी, और हाइपोटेन्यूज कितना, sigma x minus sigma y by two. तो देखिए यहाँ पे मैंने साइन टू थीटा की वैल्यू लिख दी। अब यहीं पे मैं कॉस टू थीटा भी निकाल लेता हूँ। कॉस टू थीटा क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेस कितना है, ओ ई है, और हाइपोटेन्यूज ओ डी है। ओ डी कितना होगा, sigma x minus sigma y by two. तो यहाँ पे मैंने कॉस टू थीटा की वैल्यू भी लिख दी। अब देखिए हमें टेंजेंशियल Stress निकालना है, सिग्मा टी निकालना है। सिग्मा टी आपका डी के जितना आएगा, तो सिग्मा टी यहां से निकाल सकते हैं आप, that is sigma x minus sigma y by two sine two theta. तो यहाँ पे देखिए सिग्मा टी की वैल्यू मैंने यहाँ पे लिख दी। आपको नजर आ रहा है सिग्मा टी मैक्सिमम कब आएगा, जब टू थीटा आपका कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। जब टू थीटा, देखिए ये मैक्सिमम कब आएगा, जब ये टू थीटा आपका कितना हो जाएगा, 90 डिग्री, मतलब ये थीटा कितना होना चाहिए, 45 डिग्री। सिग्मा टी मैक्सिमम कितना आएगा, ये रेडियस ऑफ मोहर सर्कल के जितना आएगा। रेडियस ऑफ मोहर सर्कल कितना है, sigma x minus sigma y by two, it is the radius of Mohr circle. तो यहां से भी आपको नजर आ रहा है, यहां से मोहर सर्कल से भी नजर आ रहा है कि सिग्मा टी आपका मैक्सिमम कब आएगा, जब टू थीटा आपका 90 हो जाए या थीटा 45 हो जाए, और मैक्सिमम कितना आएगा, रेडियस ऑफ मोहर सर्कल के जितना आएगा, that is sigma x minus sigma y by two. अब हमें नॉर्मल Stress निकालना है। नॉर्मल Stress कितना होगा, ए से ई तक की दूरी, ये आपका क्या है, नॉर्मल Stress है। ये आप क्या लिख सकते हैं, A C plus C O plus O E. देखिए मैंने तीनों को जोड़ दिया, A C plus C O plus O E, तो नॉर्मल Stress ये आ जाएगा। ए सी, ए सी डिस्टेंस देखिए आपको नजर आ रहा है यहां से लेके यहां तक, that is sigma y. C O यहां से यहां तक का distance, that is sigma x minus sigma y by two. O से ई तक की दूरी, ये वाली दूरी यहां से निकाल लेंगे ओ ई की दूरी, that is sigma x minus sigma y by two cos two theta. देखिए तीनों का मैंने यहाँ पे, तीनों को यहाँ पे मैंने जोड़ दिया। यहाँ पे जब आप तीनों को जोड़ देंगे तो ये वाली इक्वेशन आपकी बन जाएगी। इसको देखिए, इन तीनों को जब जोड़ के सॉल्व कर लेंगे तो सिग्मा एन की वैल्यू आपकी आ जाएगी, that is sigma x plus sigma y by two plus sigma x minus sigma y by two cos two theta. देखिए इससे भी सिग्मा एक्स आपका, सिग्मा एन आपका उतना ही आ रहा है जितना आपका यहां से आया था। दोनों जगह से देखिए यहां पे भी सिग्मा एन आपका उतना ही आ रहा है जितना सिग्मा एन आपने यहां से निकाला था, एनालिटिकल मेथड से निकाला था। यहां पे सिग्मा टी की वैल्यू देखिए उतना ही आ रहा है जितना आपने एनालिटिकल मेथड से इसको आपने निकाला था। अब देखिए maximum value of normal stress कब आएगा? अभी सिग्मा एन कहां से, ए से लेके ई तक सिग्मा एन है। अगर आप इसको थोड़ा और आगे बढ़ा दीजिए, बी तक ले आइए, तो सिग्मा एन आपका कितना हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। मैक्सिमम कितना आएगा, सिग्मा एक्स के जितना आएगा। मैक्सिमम कब आएगा, जब टू थीटा की वैल्यू कितनी हो जाए, जीरो हो जाए, या थीटा की वैल्यू कितनी हो जाए, जीरो हो जाए, तो maximum value of normal stress आपका निकल के आ जाएगा, जो कि मोहर सर्कल से निकलता हुआ आपको नजर आ रहा है। अब आपको क्या निकालना है, रिजल्टेंट Stress निकालना है। रिजल्टेंट Stress क्या होगा, ए से डी को जोड़ने वाली line, it is our resultant stress. ये रिजल्टेंट Stress निकालना तो इस ट्रायंगल को आप ध्यान से देखिए, इस ट्रायंगल का आपको परपेंडिकुलर मालूम है, बेस मालूम है, तो ये हाइपोटेन्यूज निकल आएगा, रिजल्टेंट Stress निकल आएगा, that is under root of sigma T का whole square plus sigma N का होल स्क्वायर। अगर आपको एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी निकालना है, जिसको हम फाई बोलते हैं, एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी क्या होता है, रिजल्टेंट Stress जो नॉर्मल Stress से एंगल बनाता है उस एंगल को हम एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी कहते हैं। तो फाई निकालना है तो आप क्या लिखेंगे, tan phi, tan phi is equal to sigma T divided by sigma N, तो आपका एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी भी निकल के आ जाएगा। तो हमने ये वाला केस किया जिसमें ये दोनों मैंने क्या लिया, टेंसाइल लिया। मैं आपको अगला केस भी अभी करा के बताऊंगा जिसमें ये आपका टेंसाइल रहेगा और ये वाला आपका क्या रहेगा, कंप्रेसिव रहेगा। तो अगले लेक्चर में हम इसको देखते हैं। अब हम अगला केस डील कर रहे हैं, इसमें क्या है, a member subjected to unlike direct stress in two mutually perpendicular direction. देखिए एक मेंबर है, इस पे दो Direct Stress लग रहे हैं, सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई, ये टेंसाइल टाइप का, ये कंप्रेसिव टाइप का है। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये दोनों आपके प्रिंसिपल प्लेन होंगे। ये प्रिंसिपल प्लेन क्यों होंगे, क्योंकि इस प्लेन के ऊपर Shear Stress कितना लग रहा है, जीरो, इसलिए ये दोनों प्रिंसिपल प्लेन होंगे। तो ये दोनों आपके क्या हो गए, प्रिंसिपल Stress हो गए। यहाँ पे देखिए sigma X is greater than हमने सिग्मा वाई लिया है, ठीक। तो इस मेंबर के अंदर हमने एक प्लेन लिया है, ये प्लेन क्या कर रहा है, यहां से थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है। इस प्लेन को मैंने नाम दिया है दैट इज एसी प्लेन। देखिए एसी प्लेन जो एंगल बना रहा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने वर्टिकल से एंगल लिया, the plane is making an angle theta with मेजर प्रिंसिपल प्लेन से ये थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है। देखिए मेजर प्रिंसिपल प्लेन क्या होता है, देखिए मेजर प्रिंसिपल प्लेन क्या होता है, ये मेजर प्रिंसिपल प्लेन है तो ये भी आपका क्या होगा, मेजर प्रिंसिपल प्लेन होगा। ये दोनों मेजर प्रिंसिपल प्लेन है, ठीक है। तो ये जो प्लेन है मेजर प्रिंसिपल प्लेन से ये थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है, या ये बोल सकता है कि ये माइनर प्रिंसिपल stress से ये थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है। ये देखिए ये जो लाइन है ये माइनर प्रिंसिपल stress की भी ये लाइन है और ये मेजर प्रिंसिपल प्लेन की भी लाइन है, तो दोनों से ये वाला प्लेन क्या कर रहा है, थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है। तो हमने ये वाला थीटा लिया है। तो इस प्लेन के ऊपर हम क्या निकालना सीख रहे हैं, हम नॉर्मल stress निकालना सीख रहे हैं और हम Shear Stress निकालना सीख रहे हैं। तो सिग्मा एन आप जानते हैं it is the normal stress, sigma T आप जानते हैं it is the tangential stress, जिसको हम Shear Stress भी कहते हैं। तो देखिए इस प्लेन का मैं फ्री बॉडी डायग्राम अलग से बना लेता हूं, इसको मैंने अलग से ले लिया। इस प्लेन के ऊपर यहाँ पे नॉर्मल stress लग रहा है जो कि टेंसाइल टाइप का, दैट इज सिग्मा एक्स। यहाँ पे भी नॉर्मल stress लग रहा है लेकिन ये कॉम्प्रेसिव टाइप का, दैट इज सिग्मा वाई। तो इस प्लेन का जो एंगल है, एसी का एंगल, आप एसी का जो एरिया है, इसका एरिया कितना है, दैट इज डीए। तो एबी का एरिया कितना हो जाएगा, डीए कॉस थीटा हो जाएगा। बीसी का एरिया कितना हो जाएगा, that is DA sine theta हो जाएगा। अगर इसका एरिया डीए कॉस थीटा है और अगर यहाँ पे stress सिग्मा एक्स लग रहा है तो यहाँ पे फोर्स कितना लगेगा, sigma x into DA cos theta. और यहाँ पे फोर्स कितना लगेगा, sigma y DA sine theta, क्योंकि ये एरिया कितना है, that is DA sine theta. तो stress इंटू एरिया करेंगे तो क्या निकल के आ जाएगा, फोर्स आपका निकल के आ जाएगा। तो देखिए इन फोर्सेस को हमको रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेन लिया, ये प्लेन, ये जो रेफरेंस लाइन लिया, ये जो रेफरेंस लाइन है जिसका एंगल यहाँ से थीटा डिग्री है, ये रेफरेंस लाइन एसी प्लेन के परपेंडिकुलर है, या आप क्या कह सकते हैं इस stress के पैर, इस stress के पैरेलल है। सिग्मा एन के ये वाली लाइन क्या है, पैरेलल है, या एसी के ये क्या है, परपेंडिकुलर। यहाँ पे भी आपने एक रेफरेंस लाइन लिया, सिग्मा वाई इस रेफरेंस लाइन से कितना एंगल बनाएगा, 90 माइनस थीटा एंगल बनाएगा। तो देखिए यहाँ पे फोर्स कितना लग रहा है, that is sigma x DA cos theta. इसके दो कंपोनेंट बनेंगे, ये बनेगा sigma x DA cos theta into cos theta, एक यहां बनेगा sigma x DA cos theta into sine theta. इसी तरह ये इनकमिंग फोर्स है, इसके भी दो कंपोनेंट बनेंगे, एक कंपोनेंट आप इधर लगाएंगे that is sigma y DA sine theta into cos 90 minus theta. इसका देखिए मैंने दूसरा बनाया इसके perpendicular, that is sigma y DA sine theta into sine 90 minus theta. अब आप इन दोनों को हटा सकते हैं। ये रिजॉल्व के कंसेप्ट आप मेथड ऑफ रेजोल्यूशन में पढ़िएगा, जो कि मैकेनिक्स में हम फर्स्ट सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर में हम पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमको फोर्सेस का एल्जेब्रिक सम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे फोर्स कितना लग रहा है, that is sigma N D आपका फोर्स लग रहा है। तो एक इस फोर्स को लेंगे, सेकंड हम इस फोर्स को लेंगे, तीसरा हम इस फोर्स को लेंगे। इन तीनों का देखिए मैं एल्जेब्रिक सम यहाँ पे लिखता हूँ। इसको मैंने लिखा sigma H equal to zero कर रहा हूं, मैंने लिखा सिग्मा एन डी ए यहाँ पे लिखा। इसको हम क्या लिखेंगे, माइनस लिखेंगे, sigma X D A cos theta into cos theta. इसको देखिए मैंने प्लस लिखा। इसको हम क्या करेंगे, इन दोनों टर्म को मैं इक्वल टू के उधर ले जाऊंगा तो ये जो डी ए है वो आपका कट जाएगा। कॉस 90 माइनस थीटा क्या आ जाएगा, साइन थीटा आपका आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे cos theta into cos theta cos square theta, यहाँ पे sine theta into sine theta sine square theta आ गया। हम जानते हैं कॉस स्क्वायर थीटा क्या होता है, one plus cos two theta divided by two. Sine square theta आपका क्या होता है, one minus cos two theta by two. अब यहाँ पे देखिए हम कॉमन ले लेंगे sigma X minus sigma Y by two plus sigma X plus sigma Y by two cos two theta, ये नॉर्मल stress की वैल्यू आ जाएगी। जब आपने दोनों को टेंसाइल लिया था तो यहाँ पे प्लस आ रहा था और यहाँ पे माइनस आ रहा था। अब इसको कंप्रेसिव लिया, यहाँ पे माइनस आ गया और यहाँ पे प्लस आ गया। इसी तरह आप क्या निकालेंगे, सिग्मा टी निकालेंगे। तो यहाँ पे इसको क्या करना पड़ेगा, फोर्स बनाना पड़ेगा। तो ये sigma T into D A हो जाएगा। तो आप एक इसको लेंगे, दूसरा इसको लेंगे, तीसरा आप इसको लेंगे और इन तीनों का एल्जेब्रिक सम आप कर देंगे। तो देखिए मैंने इसको वर्टिकल कंसिडर किया, sigma V equal to zero करा, मैंने लिखा सिग्मा टी डी ए, इसको मैंने माइनस लिखा और इसको भी मैंने माइनस लिखा क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में है। अब ये जो आपकी इक्वेशन आ गई इसको मैं इक्वल टू के उधर ले जाऊंगा इन दोनों को, तो ये डी ए और ये डी ए इस डी ए से कट जाएगा। साइन 90 माइनस थीटा आपका क्या होता है, कॉस थीटा होता है। तो देखिए इसको आप लिख सकते हैं sigma X cos theta into sine theta, sigma Y sine theta into cos theta. इसमें देखिए मैं कॉमन ले लेता हूं, साइन थीटा कॉस थीटा को मैंने कॉमन ले लिया, ठीक है। अब इसमें क्या करता हूँ, टू का ऊपर मल्टीप्लाई कर देता हूँ, टू से इसको डिवाइड कर देता हूँ, तो सिग्मा टी की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी, that is sigma X plus sigma Y by two into sine two theta. It is the maximum value of tangential stress. और ये sorry, it is the shear stress और टेंजेंशियल stress की वैल्यू आ गई, ये सिग्मा टी की वैल्यू आपकी निकल के आ गई। अब देखिए इसको मैं अलग से लिख लेता हूं। ये आपका क्या निकला, सिग्मा एन निकला। सिग्मा एन की वैल्यू मैक्सिमम कब आएगी, जब ये थीटा की वैल्यू जीरो हो जाएगी। जब ये थीटा जीरो हो जाएगा तो सिग्मा एन मैक्सिमम कितना आएगा, सिग्मा एक्स के जितना आएगा। तो यहाँ पे थीटा आप जीरो पुट कर दीजिएगा, जीरो पुट करेंगे तो कॉस जीरो आपका वन हो जाएगा। इन दोनों को आप जोड़ दीजिएगा तो सिग्मा वाई आपका कट जाएगा और सिग्मा एन की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी जो कि सिग्मा एक्स के जितना आएगी।
अगर आपको minimum value of normal stress निकालना तो ये थीटा आपका कितना होगा, 90 डिग्री होगा, और minimum value of normal stress कितना आएगा, सिग्मा वाई के जितना आएगा। थीटा 90 डिग्री कर देंगे तो यहाँ पे थीटा 90 पुट करिएगा, तो 2 इंटू नाइन्टी करेंगे तो 180, कॉस 180 आप लिख देंगे। कॉस 180 क्या होता है, कॉस 180 आपका माइनस वन आएगा, बाकी आपका सब कट जाएगा, तो आपका minimum value of normal stress आ जाएगा, that is sigma Y. Minus क्यों आया, क्योंकि ये कंप्रेसिव टाइप का है। अब आपको क्या करना है, Shear Stress को ध्यान से देखिए। Shear Stress का फॉर्मूला यहाँ पे मैंने लिख दिया है। यहाँ पे Shear Stress मैक्सिमम कब आएगा, जब साइन टू थीटा की वैल्यू मैक्सिमम आए। साइन टू थीटा की वैल्यू मैक्सिमम कब आएगी, जब थीटा की वैल्यू 45 आए। तो यहाँ पे देखिए theta maximum value of shear stress, जब थीटा आपका 45 आएगा तो maximum value of shear stress कितना आएगा, sigma x plus sigma y by two. ठीक, तो आपने maximum value of shear stress भी निकाल लिया और Shear Stress भी निकाल लिया, नॉर्मल Stress भी निकाल लिया। ये किससे निकाला, एनालिटिकल मेथड से। यही चीज हम निकालेंगे ग्राफिकल मेथड से। उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, मोहर सर्कल बनाना पड़ेगा। तो अब हम देखते हैं कि इसका मोहर सर्कल किस तरीके से बनेगा। देखिए यहाँ पे सिग्मा एक्स आपको टेंसाइल दिया है, सिग्मा वाई आपको कंप्रेसिव दिया है। तो पहले हम सिग्मा एक्स बनाएंगे, तो उसके लिए हमने यहाँ पे एक पॉइंट लिया, इस पॉइंट को हमने नाम दिया that is a. तो देखिए ए से हम एक लाइन खींचेंगे, इस लाइन की जो लेंथ रहेगी वो सिग्मा एक्स के जितना हमको लेना है। ये जो ए बी लेंथ आपको नजर आ रही है it is equal to sigma x. ठीक, अब सिग्मा वाई आपका क्या है, कंप्रेसिव है, तो इसका डायरेक्शन आपको अपोजिट डायरेक्शन में लेना पड़ेगा, इसके उल्टे डायरेक्शन में आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि इसका नेचर क्या है, अपोजिट है। तो ये जो लेंथ है आपकी, ये आपकी कितना आ गई, सिग्मा वाई के जितना आ गई। अब आप क्या करेंगे, बी और सी का सेंटर लेंगे। मान लीजिए बी और सी का ये क्या है, सेंटर है, इसको नाम दिया मैंने that is O. इसका सेंटर लेके अगर ये आपका सेंटर है तो ये वाली दूरी आपकी कितनी आएगी, देखिए टोटल लेंथ आपका कितना आ गया, that is sigma x plus sigma y आ गया। ये टोटल लेंथ कितना है, sigma x plus sigma y. आधी लेंथ कितना होगा, sigma x plus sigma y divided by two होगा। तो ये जो लेंथ है मैंने लिख दिया it is sigma x plus sigma y divided by two. अब इसको सेंटर लेके हम एक सर्कल को ड्रॉ करेंगे। इस सर्कल को हम क्या बोलते हैं, मोहर सर्कल बोलते हैं। तो ये मोहर सर्कल देखिए आपको बनता हुआ नजर आ रहा है। अब यहाँ पे अगर एंगल, इस प्लेन का एंगल यहाँ पे कितना लिया है, थीटा डिग्री, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, टू थीटा पे एक लाइन खींचेंगे। ये जो मैंने यहाँ पे लाइन खींची है इसकी लेंथ कितना होगा, टू थीटा के जितना होगा।
ठीक। और ये जो लाइन का जो एंगल है, ये एंगल कितना होगा, टू थीटा के जितना होगा। और इसकी लेंथ कितना होगा, that is sigma x plus sigma y by two के जितने इसकी लंबाई होगी, मतलब ओ से डी तक की दूरी। अगर मैं डी से एक परपेंडिकुलर लाइन नीचे गिराऊं, दैट इज डी ई, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, ये टेंजेंशियल Stress को रिप्रेजेंट करेगा, सिग्मा टी को रिप्रेजेंट करेगा, Shear Stress को रिप्रेजेंट करेगा। और अगर मैं एक लाइन यहां पे खींचूं ए से ई तक, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, नॉर्मल Stress को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक। अब देखिए हमको सिग्मा टी और सिग्मा एन निकालना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस ट्रायंगल को ध्यान से देखिएगा। इस ट्रायंगल में हम साइन टू थीटा लगा देते हैं। साइन टू थीटा क्या होगा, perpendicular upon hypotenuse, that is sigma T divided by sigma x plus sigma y divided by two. अब इसी ट्रायंगल में मैं कॉस टू थीटा लगा देता हूं, that is base upon hypotenuse. Base कितना ओ ई और हाइपोटेन्यूज कितना है sigma x plus sigma y by two. अब देखिए सिग्मा टी यहां से आ जाएगा, सिग्मा टी आपका डी ई के जितना होगा, कितना होगा, sigma x plus sigma y by two into sine two theta. तो यहाँ पे मैंने लिख दिया sigma T equal to D E, sigma T की वैल्यू देखो यहां से मैंने निकाल लिया, that is sigma x plus sigma y by two sine two theta. देखिए आपको नजर आ रहा है सिग्मा टी आपका कितना है, अभी यहां से यहां तक है। अब इसकी मैक्सिमम वैल्यू कब आएगी, जब ये इतना हो जाएगा, जब ये रेडियस ऑफ मोहर सर्कल के जितना हो जाएगा, जब टू थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 90 डिग्री आ जाएगी, या थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 45 डिग्री आ जाएगी। तो सिग्मा टी आपका कितना आ जाएगा, मैक्सिमम आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो सिग्मा टी निकल रहा है मोहर सर्कल से, वही सिग्मा टी देखिए यहाँ पे निकला था एनालिटिकल मेथड से। अब हमें क्या निकालना है, नॉर्मल Stress निकालना है, मतलब ए से ई तक की दूरी हमको निकालना है। तो ए से ई तक की दूरी निकालना है तो आपको ए ओ पता होना चाहिए और ओ ई पता होना चाहिए। तो हमने इसको लिखा ए ओ प्लस ओ ई हमने लिखा। देखिए ए से ओ तक की दूरी, ए से ओ तक की दूरी, ये जो दूरी है ये अगर आपको निकालना है तो देखिए आपको ये पूरा डिस्टेंस दिया हुआ है, इस पूरे में से इतना माइनस कर दीजिए तो आपको क्या पता चल जाएगा, ए से ओ तक की दूरी ये आपको पता चल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा ए ओ को क्या लिखा, C O minus C A, C से ओ तक की दूरी माइनस सी ए कर देंगे तो ए ओ पता चल जाएगा। सी ओ देखो आप निकाल चुके हैं, that is sigma x plus sigma y by two, उसमें से सी ए देखिए ये सिग्मा वाई सी ए के जितना है, और ओ ई, ओ ई का मान यहां से निकाल लेंगे। ओ ई कितना आएगा, sigma x plus sigma y by two cos two theta, यहाँ पे हम पुट कर देंगे तो you will get the value of किसका, सिग्मा एन की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी। तो देखिए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं।
इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो आपका नॉर्मल stress निकल के आ जाएगा। कितना आएगा, that is sigma x minus sigma y by two plus sigma x plus sigma y by two cos two theta. ये आपकी किसकी वैल्यू आ जाएगी, नॉर्मल stress की वैल्यू निकल के आ जाएगी। देखिए maximum value of normal stress कब निकल के आएगा, जब ये जो ई पॉइंट है ये कहाँ पे पहुंच जाए, बी पॉइंट पे, तो ये maximum value of normal stress निकल के आ जाएगा, इतना आएगा, इतना आपका निकल के आएगा। ये maximum value of normal stress कितना आएगा, सिग्मा एक्स के जितना आएगा। देखिए सिग्मा एक्स के जितना आएगा। ये टू थीटा की वैल्यू कितनी हो जाए, जीरो हो जाए, तो थीटा की वैल्यू कितनी हो जाए, टू थीटा जीरो हो जाएगा, तो maximum value of normal stress आपको मिलेगा। मैक्सिमम वैल्यू जब ये थीटा आपका कितना हो जाए, जीरो हो जाए, तो maximum value of normal stress कितना मिलेगा, सिग्मा एक्स के जितना। तो देखिए यहाँ पे भी आपको दिख रहा है कि maximum value of normal stress sigma x के जितना आपको मिलेगा जब ये टू थीटा की वैल्यू जीरो हो जाए या ये थीटा की वैल्यू कितना हो जाए, जीरो हो जाए। तो मोहर सर्कल से भी आपने वो इंपॉर्टेंट कंक्लूजन देख लिया है। अब आपको क्या निकालना है, रिजल्टेंट stress निकालना है। रिजल्टेंट stress अगर आपको निकालना है तो हम क्या करेंगे, देखिए रिजल्टेंट stress कौन सा आएगा, ए से ए से डी तक की जो दूरी है इसको हम क्या बोलते हैं, रिजल्टेंट stress. ये निकालना है तो देखिए इस वाले ट्रायंगल को आपको ध्यान से देखना है, तो इसका हाइपोटेन्यूज निकालना है, परपेंडिकुलर सिग्मा टी है, बेस कितना है सिग्मा एन, तो ये रिजल्टेंट stress आपका निकल के आ जाएगा, that is under root of sigma T का whole square plus sigma N का होल स्क्वायर। अब आपको एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी निकालना है। एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी को हम फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी कौन सा एंगल होता है, जो रिजल्टेंट stress नॉर्मल stress से एंगल बनाता है उस एंगल को हम बोलते हैं एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी। तो ये फाई निकालना तो टेन फाई क्या होगा, sigma T divided by sigma N हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने sigma T divided by sigma N कर दिया तो एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी इससे निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक टेंसाइल लिया था, एक आपका मैंने कॉम्प्रेसिव लिया था और मैंने ये सारी चीज यहाँ पे कैलकुलेट करी है। यहाँ पे ये एंगल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एंगल हमें ध्यान रखना है। ये एंगल हमारा किससे है, मेजर प्रिंसिपल प्लेन से, ये वाला प्लेन थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है, और माइनर प्रिंसिपल stress से ये वाला प्लेन क्या कर रहा है, थीटा डिग्री एंगल बना रहा है। अब हम अपने प्रॉब्लम पे आते हैं।